Hello friends, my name is KAJAL और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UP DELED first semester and third semester exam date से रिलेटेड महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन। जी हाँ फ्रेंड, जैसे कि आप सभी को पता है कि बीएड का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है यानी बीएड का जो प्रवेश परीक्षा है वो 9 अगस्त को कराया जा रहा है, ठीक है, संडे को कराया जा रहा है और दो पालियों में एग्ज़ाम को करा लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, अब ये सवाल आ रहा है कि क्या अगर बीएड का एग्ज़ाम अगर हो सकता है तो क्या डीएलएड का एग्ज़ाम नहीं हो सकता है? तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बहुत ही अच्छे से इस टॉपिक पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स मित्र को शेयर कर दीजिए। और हाँ, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, क्योंकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आती है तो हम आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करते हैं। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहले आप सभी देख सकते हो ई पेपर है, ठीक है, और इसमें ये इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि बीएड प्रवेश परीक्षा पर उठाए सवाल। और बिल्कुल जाहिर सी बात है, जब 29 जुलाई को होने वाली थी एग्ज़ाम तो इसको स्थगित कर दिया गया, तो फिर 9 अगस्त को किस तरीके से करवाया जाएगा ये अब सरकार की जिम्मेदारी बनती है और जो बीएड एंट्रेंस एग्ज़ाम करवा रहे हैं उन पे जिम्मेदारी बनती है। अभी फ़िलहाल आप देख सकते हो कि इसमें बोला गया है कि कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और इस हालात में 9 अगस्त को प्रस्तावित बीएड प्रवेश परीक्षा पर सवाल उठने लगे हैं। लखनऊ विश्वविद्यालय की ओर से प्रवेश पत्र जारी करने के बाद अभ्यर्थियों ने आपत्ति जताई कि अभ्यर्थी शक्ति राजभर ने सोशल मीडिया पर अपना प्रवेश पत्र साझा किया और वो कहते हैं कि उन्होंने प्रयागराज, कानपुर और लखनऊ के परीक्षा केंद्रों पर पेपर देने का विकल्प भरा था और उन्हें 250 किलोमीटर दूर बलरामपुर में एम एल के पी जी कॉलेज में परीक्षा केंद्र आवंटित किया गया है। और प्रयागराज के ब्रजेश सिंह लिखते हैं कि उन्होंने प्रयागराज में परीक्षा अपनी आपत्ति टैग करते हुए सोशल मीडिया पर लिखा है कि कोरोना के केस में लगातार बढ़ोतरी हो रही है और विश्वविद्यालय प्रशासन के व्यवहारिक सोच के साथ इस परीक्षा इस परीक्षा पर फैसला लेना चाहिए। और उसके बाद देखिए अंकित गौड़ ने लिखा है कि इन हालात में अभ्यर्थी न तो परीक्षा केंद्र तक पहुंचेंगे और न ही परीक्षा दे पाएंगे, और ये बिल्कुल सही बात है। उसी प्रकार देखिए अभ्यर्थी रानू कुमार ने लिखा है कि परीक्षा केंद्रों पर भीड़ भाड़ जरूर होगी, इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है।
तो इसलिए अब बीएड यानी आगामी 9 अगस्त को प्रस्तावित परीक्षा में लगभग आपको हम बता दें कि 4.31 लाख अभ्यर्थियों को होना है शामिल और गृह जनपद से 250 से 300 किलोमीटर दूर दिए गए हैं परीक्षा केंद्र। तो आप फ्रेंड्स देख सकते हो कि पहले ये बोला जा रहा था कि आपके अपने ही जनपद में, और आप देख सकते हो कि 250 से 300 किलोमीटर दूर परीक्षा केंद्र। आप सोच सकते हो कि वो किस तरीके से जाएंगे, अगर कोई सुविधा नहीं होगी या फिर कुछ हो जाता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। और फ्रेंड्स इस तरीके से अगर एग्ज़ाम करवाया जाता है तो हम कह सकते हैं कि सरकार अब अब पता नहीं क्या करने वाली है, बट ये बहुत ज़्यादा मतलब गलत होगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स अब हम बात कर लेते हैं कि आप देख सकते हो कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में 21 सितंबर से प्रवेश परीक्षाएं। तो चलिए हम मानते हैं ये 21 सितंबर से स्टार्ट होगा, लेकिन अगर बीएड की परीक्षा, ये देखिए अभी मैं आप सभी को दिखाऊं तो जैसे कि थोड़ा हम नीचे स्क्रॉल करते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स यही आप सभी की जो डाउट्स है, यानी देखिए आप सबको विदित हो ही गया होगा कि बीएड प्रवेश परीक्षा आगामी 9 अगस्त को प्रस्तावित है और उसका प्रवेश पत्र भी जारी कर दिया गया है। और बीएड की प्रवेश परीक्षा अगर सकुशल संपन्न करा ली जाती है तो फिर हम डीएलएड वालों को अपनी सेमेस्टर परीक्षाओं के लिए एकदम तैयार रहना पड़ेगा। और बिल्कुल सही बात है, क्योंकि क्योंकि अभी पीएनपी अभी तक आप डेली सुनते हो और आप डेली हम लोग सुनते हैं या डेली ई पेपर में आता है कि आज पीएनपी कमेटी बैठाएगी या जल्द ही उस पर निर्णय लेगी, यानी उसका जल्द जो होता है बहुत दिनों में आता है, ठीक। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि परीक्षाओं के लिए एकदम से तैयार रहना पड़ेगा, यानी जो प्रशिक्षु अपनी स्टडी नहीं कर रहे हैं, तो मैं बार बार कहती हूँ कि जब तक कोई इन्फॉर्मेशन ना आए तब तक आप अपना स्टडी ना ही छोड़ें तो बेटर रहेगा। और आप सभी जानते हैं कि डीएलएड प्रथम एवं तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा अंतिम समय में टली थी। जैसे कि आप सभी को पता है कि परीक्षा एवं प्रश्न पत्र से जुड़ी तैयारियां पूर्ण कर ली गई थी, ठीक। और कुछ विश्वस्त सूत्रों से यह भी जानकारी मिली है कि द्वितीय एवं चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र भी विभिन्न डायटों के विषय विशेषज्ञों टीम द्वारा पीएनपी के ही निर्देश पर लगभग तैयार किए जा चुके हैं, क्योंकि बीएड परीक्षा के तुरंत बाद हमारे सेमेस्टर एग्जाम का नोटिफिकेशन भी जारी हो सकता है, इसके बहुत ही अधिक आसार है। तो फ्रेंड इस तरीके के, क्योंकि अगर बीएड का एग्ज़ाम 9 अगस्त को करा लिया जाता है, बिल्कुल मैं कंफर्म के साथ कहती हूँ, अगर बीएड का एग्ज़ाम 9 अगस्त को करा लिया जाता है तो ये तय है कि आप सभी का एग्ज़ाम ज़रूर कराया जाएगा, क्योंकि आप पीएनपी को देख सकते हो, इतने प्रशिक्षुओं ने ट्वीट किया, लेकिन अभी तक अभी आप देखो जुलाई मंथ भी उनतीस जुलाई है और ये भी ख़त्म हो ही गया, तो अभी तक इन्फॉर्मेशन नहीं जारी किया। इसका क्या मतलब है? इसका तो मतलब यही है, पहले पीएनपी ये बोल रहा था कि यूजीसी जिस तरीके से बोलेगा उसी तरीके से हम आगे का प्रोसेस करेंगे। यूजीसी ने गाइडलाइंस भी जारी कर दिया और उन्होंने बोला कि केवल और केवल फाइनल ईयर्स की परीक्षा के जो स्टूडेंट्स है जो लास्ट ईयर में है वही केवल और केवल पेपर देंगे। बट अभी तक जो पीएनपी है कोई भी निर्णय नहीं लिया है। और फ्रेंड्स आप जान सकते हो कि सत्र अभी आप सभी का बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है और अगर नौ अगस्त के बाद परीक्षाएँ भी होती हैं तो तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। ये पीएनपी की जिम्मेदारी बनती है कि जल्द से जल्द कोई भी इंफॉर्मेशन दे, ठीक। और जो परीक्षा होना चाहिए वो अगर वो कराती है तो स्वकेंद्रीय होनी चाहिए। अभी आप बीएड का देख सकते हो कि 300-400 किलोमीटर दूर, इतना दूर पेपर कौन देना कौन देने जाएगा, कहीं कहीं और पे कहीं है, तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं तो आप सभी से यही कहूँगी जो अपना आप फर्स्ट सेमेस्टर की प्रिपरेशन है वो बहुत ही अच्छे ढंग से कीजिए, ठीक है। और देखते हैं पीएनपी कब तक नोटिफिकेशन जारी करती है, ठीक। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। आप अपना अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए। और देखिए फ्रेंड्स और भी कुछ ई पेपर थे, अगर मैं आप सभी को दिखाऊं। फ्रेंड्स आप ये देख सकते हो कि एपीओ की मुख्य परीक्षा जो है आज और कल, यानी सहायक अभियोजन अधिकारी जिसे हम एपीओ शॉर्ट में बोलते हैं, एपीओ 2018 की मुख्य परीक्षा 29 एवं 30 जुलाई को लखनऊ में आयोजित की जाएगी। और परीक्षा लोक सेवा आयोग शिविर कार्यालय सेक्टर डी अलीगंज परीक्षा भवन लखनऊ में होगी। और 29 जुलाई को सुबह 9 से दोपहर साढ़े बारह बजे तक पहले सत्र में सामान्य ज्ञान एवं दोपहर से शाम पाँच बजे तक सामान्य हिंदी की परीक्षाएं होंगी। वहीं 30 जुलाई को पहले सत्र में क्रिमिनल लॉ एवं प्रोसीजर और दूसरे सत्र में सत्र में लॉ ऑफ एविडेंस की परीक्षाएं होंगी। गौरतलब है कि पहले ये परीक्षाएं 18 जुलाई से होनी थी, लेकिन प्रदेश सरकार की ओर से हर शनिवार एवं रविवार को लॉकडाउन घोषित कर दिए जाने के कारण आयोग ने परीक्षा की तिथि में बदलाव कर दिया। और फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि जो एपीओ की परीक्षा है वो आज यानी 29 जुलाई और 30 जुलाई को कराई जा रही है। तो फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हो कि जो एग्ज़ाम है वो करवाए जा रहे हैं, लेकिन यही है कि नज़दीक हैं, ठीक, लेकिन बहुत ज़्यादा दूर भेज देंगे तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। अगर पीएनपी एग्ज़ाम करवाना चाहती है तो उनके कॉलेज पे ही या उनके डिस्ट्रिक्ट पे ही एग्ज़ाम करवाए, नहीं तो बहुत ज़्यादा अगर उतना दूर भेजेगा तो फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। और फ्रेंड जैसे कि आप सभी को पता है कि संडे को उनतीस नौ अगस्त को पेपर है, तो अभी आप देख सकते हो यूपी में आपका शनिवार और रविवार दो दिन लॉकडाउन लॉकडाउन रहता है और फिर पता नहीं किस तरीके से इन्होंने निर्णय लिया है। तो फ्रेंड्स।